गेहूं की कीमतें आसमान छू रही हैं। लेकिन बम्पर पैदावार, export बैन और सरकारी गोदामों में पर्याप्त भंडार के बावजूद आखिर क्यों गेहूं और उसका आटा महंगा हो रहा है? यह सवाल आपके मन में भी बार बार ही उठता होगा। सरकार ने रियायती दर पर गेहूं बेचने और व्यापारियों पर स्टॉक लिमिट लगाने जैसे कई प्रयोग कर लिए हैं, लेकिन दाम की रफ्तार रुक नहीं रही है, जबकि गेहूं का उत्पादन इसकी घरेलू मांग से अधिक हुआ है। तो सवाल यह है कि क्या किसानों ने गेहूं को अपने पास स्टोर किया हुआ है या फिर व्यापारी मुनाफा कमाने के लिए कोई खेल कर रहे हैं? दरअसल उपभोक्ता मामले मंत्रालय के price मॉनिटरिंग डिवीजन के मुताबिक 22 अक्टूबर 2024 को देश में गेहूं का औसत दाम इकतीस दशमलव तीन छह रुपये, अधिकतम अट्ठावन और न्यूनतम बाईस रुपये प्रति किलो था, जबकि आटा का औसत भाव छत्तीस दशमलव पाँच एक, अधिकतम सत्तर और न्यूनतम दाम उनतीस रुपये प्रति किलो था। हालांकि गेहूं का MSP यानी सरकारी रेट बाईस दशमलव सात पाँच रुपये प्रति किलो ही है। ये तो रहा देश में गेहूं के दाम का हाल। अब जरा mandi bhav को भी समझ लेते हैं। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अनुसार 22 अक्टूबर 2024 को गेहूं का थोक दाम सत्ताईस दशमलव तीन चार रुपये प्रति किलो रहा, जबकि पिछले साल इसी दिन दाम तेईस दशमलव आठ दो रुपये ही था, यानी एक साल में दाम चौदह दशमलव आठ एक फीसदी बढ़ गए हैं। तीन साल पहले यानी 22 अक्टूबर 2021 को दाम उन्नीस दशमलव आठ चार रुपये प्रति किलो था, यानी तीन साल में गेहूं का mandi bhav सैंतीस दशमलव सात नौ फीसदी बढ़ चुका है। इससे किसानों को तो फायदा मिल रहा है, लेकिन उपभोक्ता परेशान है। कुछ बाजार जानकारों का कहना है कि बफर स्टॉक कम और अधिक होने का दाम पर असर पड़ता है, लेकिन भारत में गेहूं का पर्याप्त सरकारी भंडार भी मौजूद है। इसकी तस्दीक खुद केंद्र सरकार की एक रिपोर्ट कर रही है। एक अक्टूबर को भारत के पास बफर स्टॉक के नॉर्म्स से बत्तीस दशमलव छह तीन लाख टन अधिक गेहूं मौजूद था। नॉर्म्स के अनुसार सरकारी भंडार में हर साल एक अक्टूबर को दो सौ पाँच दशमलव दो शून्य लाख टन गेहूं होना चाहिए, जबकि हमारे पास दो सौ सैंतीस दशमलव आठ तीन लाख टन का भंडार मौजूद था। नीति आयोग ने अपनी एक रिपोर्ट में गेहूं की खपत का जिक्र किया है। इसके मुताबिक 2021 से 22 में गेहूं की मांग नौ सौ इकहत्तर दशमलव दो शून्य लाख टन थी, जिसे 2028 से 29 में बढ़कर एक हज़ार सत्तर दशमलव आठ लाख टन होने का अनुमान है। इस हिसाब से 2024 में गेहूं की मांग 1001 लाख टन है। दूसरी ओर केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने दावा किया है कि 2023 से 24 में गेहूं का उत्पादन एक हज़ार एक सौ बत्तीस दशमलव नौ दो लाख मीट्रिक टन हुआ है, जो पिछले साल से सत्ताईस दशमलव तीन आठ लाख मीट्रिक टन ज्यादा है। ऐसे में गेहूं संकट जैसी कोई स्थिति नहीं है। अगर संकट नहीं है तो दाम भी नहीं बढ़ना चाहिए। दरअसल बाजार कुछ बाजार जानकारों का मानना है कि कई व्यापारी और किसान अच्छे दाम की उम्मीद में गेहूं को स्टॉक कर रहे हैं।
इस वजह से दाम बढ़ रहे हैं। Roller flour millers federation of India के अध्यक्ष प्रमोद कुमार एस भी इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। किसान तक से बातचीत में कुमार ने कहा कि कुछ बड़े खिलाड़ियों ने गेहूं को स्टॉक किया हुआ है, उनको स्टॉक लिमिट से छूट भी मिली हुई है। ऐसे में अगर गेहूं और आटा सस्ता करना है तो आयात ही बड़ा विकल्प है। कम से कम 50 लाख टन गेहूं का आयात हो तब जाकर बाजार में नरमी आएगी। लेकिन आयात तब हो पाएगा जब जीरो import ड्यूटी कर दी जाए। अभी गेहूं आयात पर 40 फीसदी ड्यूटी है। इतनी ड्यूटी के साथ गेहूं लाना बहुत महंगा पड़ेगा। इस समय अगर सरकार जीरो import ड्यूटी पर गेहूं आयात करने की अनुमति दे तो भी रूस से भारत के तूतीकोरिन पोर्ट तमिलनाडु में गेहूं लाने पर भाड़ा सहित उसका दाम दो हजार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल पड़ेगा, जो भारत में चल रहे गेहूं के दाम से थोड़ा कम होगा। ऐसे में अगर सरकार को गेहूं का दाम कम करके जनता को सस्ती रोटी खिलानी है तो गेहूं पर लगी 40 फीसदी ड्यूटी को खत्म करके आयात की अनुमति देनी होगी। Bureau report, market times TV.